Hello friend, मैं Anjum Siddiqui आज आपके लिए लेकर के आई हूँ मीठी मीठी सी खीर की Recipe, जो कि बहुत ही जल्दी जल्दी हम लोग बनाएंगे प्रेशर कुकर में, बहुत ही टेस्टी बहुत ही यमी बनाएंगे। तो चलिए इसे कैसे बनाएंगे फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे मैं ले रही हूँ काजू, किशमिश, गड़ी। गड़ी को मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिए हैं। इलायची पाँच छः दाना। यहाँ पे अमूल मिल्क मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, आपके पास में जो दूध है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैं ले रही हूँ चीनी, ये पिस्ता और आलमंड। साथ ही में मैं ले रही हूँ तेज़पत्ता। और ये है गोविंद भोग चावल, हमारे यहाँ इसे गोविंद भोग चावल ही कहा जाता है। मैं इससे खीर बनाऊंगी। मैं यहाँ पे प्रेशर कुकर बिठा ली हूँ, इसमें धो करके चावल को हम प्रेशर कुक करेंगे। साथ ही में डाल देते हैं इलायची और तेज़पत्ता। इसे हम दो से तीन सीटी लगाएंगे और चावल को पूरा गला लेंगे। ये देखिए चावल हमारा पूरा गल गया है। इससे क्या होता है कि गाढ़ी गाढ़ी सी बहुत जल्दी जल्दी से खीर बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनता है। अब हम इसमें दूध ऐड कर लेते हैं। सारे दूध को हम इसमें ऐड कर लेंगे और कुछ एक पैकेट हम इसमें रहने देंगे और रख करके इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिला करके इसमें हम तेज़ उबाल आने देंगे। जब इसमें तेज़ उबाल आएगा, ये बबल्स छोड़ेगा, तब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं गड़ी, जो सूखा नारियल होता है इसे गड़ी कहते हैं हम लोग यहाँ पे। किशमिश, काजू, सबको हम मिला लेंगे। मिला करके इसमें हम उबाल आने देते हैं। ये देखिए ये तेज उबाल आ रहा है और गाढ़ा गाढ़ा भी हो गया है। देखिए ऐसे हम लोग जब खीर बनाते हैं तो काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन इसमें बड़ा जल्दी बन जाता है। तो ये बहुत ही टेस्टी है, बहुत फटाफट से बन जाता है खीर। अब हम इसमें डाल रहे हैं चीनी। चीनी हम लोग थोड़ा देर से डालते हैं, जब हमारी चावल गल जाती है तब, ताकि वो चीनी है अच्छी तरह से चावल में मिक्स हो जाए और ये गाढ़ा हो जाए। तो इसे हम थोड़ा सा और पकाएंगे, अभी पका लेते हैं इसे थोड़ी देर और। और इसी वक्त हम तेज़पत्ता जो है वो सारा निकाल लेंगे। आप इलायची भी निकालना चाहते तो निकाल सकते हैं। सारे तेज़पत्ते को हम एक एक करके निकाल लेंगे। काफ़ी गर्म है, सावधानी से निकालें।
ये देखिए गाढ़ा हो गया है खीर हमारा, लगभग रेडी है। तो हम फ्लेम को बंद कर देते हैं। इतना ही गाढ़ा चाहिए, जब हम ये ठंडा करेंगे तो ये अपने आप और गाढ़ा हो जाएगा। तो ये इतना जल्दी से इतना यमी, इतना टेस्टी खीर तैयार हो गया है। तो देर किस बात की, जल्दी जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जिसने भी बेल आइकन नहीं दबाया फटाफट से दबाइए और ये प्रेशर कुकर का खीर बना करके जल्दी से टेस्ट कीजिए और कमेंट कीजिए कि ये कितना यमी और कितना टेस्टी बना है। तो मैं फिर से आपके लिए नई रेसिपी और नई वीडियो लेके हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।